Hello everyone, welcome to TarunIAS Academy. This side Saumya, और जैसे कि आप देख सकते हैं I failed all the six prelims. Am I a loser? What do you think? सारे छह के छह प्रीलिम्स मान लो आपने जो है वो फेल कर दिए हैं, अब क्या? क्या आप लूजर हैं? नहीं, राइट? इस तरीके का नहीं सोचना है आपको कि मैं तो सारे प्रीलिम्स जो है फेल हो गए हैं और मैं तो छह साल, सात साल, आठ साल बर्बाद हो गए हैं, बर्बाद हो गया, आप क्या करें। नहीं, ये माइंडसेट बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। देखिए, बर्बाद कुछ नहीं होता है, ठीक है। आप जो भी कुछ सीखते हैं वो आगे जाके कहीं ना कहीं यूज हो जाता है। नॉलेज एक ऐसी चीज है जो कभी वेस्ट नहीं जाती है, कभी बर्बाद नहीं जाती है। इस एक तरफ यूज नहीं आएगी, दूसरी तरफ यूज हो जाएगी, ठीक है। हो सकता है यूपीएससी ना, नहीं होगा, कोई और पेपर हो जाएगा, कोई और नहीं होगा, कोई और हो जाएगा। ऑप्शंस आपके पास बहुत सारे हैं। माइंड क्यों? क्योंकि माइंड आपका एकदम ओपन है। देखो, यूपीएससी की प्रिपरेशन ना मेरे अकॉर्डिंग तो हर बच्चे को ग्यारहवीं बारहवीं के बाद जो है दो साल कंपलसरी कर देनी चाहिए। रीजन क्या है इसका? रीजन ये है कि दिमाग जो है ना एकदम खुल जाता है यूपीएससी करके। आदमी जो है, पर्सन जो है वो इतना ज्यादा ब्रॉड माइंडेड हो जाता है कि उसको चीजें समझने में, कैप्चर करने में बिल्कुल भी वक्त नहीं लगता, रास्ते बनाने में बिल्कुल भी वक्त नहीं लगता। तो यूपीएससी पढ़ के ना फायदे बड़े हैं, ठीक है, और नुकसान सिर्फ एक ही है, होगा नहीं होगा। तो अगर नहीं भी हुआ तो भी फायदा है, हो गया तो भी फायदा है, ठीक है। सो आपको इस तरीके से देखना है। अब देखो बेचारे दोनों हैरान परेशान, नहीं हुआ इतना पढ़ने के बाद भी, अब क्या करें? The answer is no. ये सिर्फ एग्जाम है, जिंदगी नहीं है। कितने सारे न्यूज में हम पढ़ते हैं कि एग्जाम नहीं हुआ, अटेम्प्टेड सुसाइड, सुसाइड कर लिया, मर गए। बेटा एग्जाम है, उसको एग्जाम की तरह लीजिए, जिंदगी नहीं है। ऐसा नहीं है कि आप आईएएस बन जाएंगे तो सब मतलब आगे पीछे घूमेंगे, घूमेंगे नो डाउट, बहुत प्रेस्टीजियस पोजीशन है, बट इसका मतलब यह भी नहीं है कि आप ही आप और बाकी सब पानी कम। ऐसा भी नहीं होगा, क्योंकि आपके ऊपर भी बहुत लोग बैठे हैं, फिर उनके ऊपर भी बहुत लोग बैठे हैं, फिर उनके ऊपर भी बहुत लोग बैठे हैं। तो यानी कि प्रेशर आईएएस ऑफिसर पे भी होता है और यकीन मानिए बहुत ज्यादा होता है। बट आपको भी पता इसलिए नहीं चलेगा because you are on the other side of the coin. उन पे भी आप ये सोचो ना, कितने सारे लोग आप पढ़ते हो ना न्यूज में, कितने सारे लोग जो है वो सेलेक्ट हो जाते हैं and then they resign. Why they resign? अगर सब कुछ इतना ही ज्यादा अच्छा होता तो वो रिजाइन क्यों करते? कितने हम आर्टिकल्स पढ़ते हैं कि IRS officer attempted suicide, IPS officer attempted suicide, IAS officer due to pressure attempted suicide. क्यों? अगर इतना ही सब अच्छा अच्छा होता, इतना ही सब मौज आ रही होती, तो इतना एक्सट्रीम स्टेप कोई क्यों उठाता? That means कुछ तो प्रॉब्लम्स है ना ऑन द अदर साइड।
है ना, जो हम अभी देख नहीं पा रहे, बट प्रॉब्लम्स तो है। यस और नो? यस। सो इसीलिए आपको जो है इसको एग्जाम की तरीके से लीजिए, लाइफ मत बना लीजिए। आप ये सोचिए ये एग्जाम इधर है, मेरी लाइफ इधर है, उससे कई गुना ज्यादा ऊपर है। अरे ये नहीं होगा कुछ और होगा, कुछ और नहीं होगा कुछ और होगा, मैं बहुत कैपेबल हूं यार, कुछ ना कुछ कर ही लूंगा अपनी लाइफ के साथ अच्छा, ठीक है। सो एग्जाम है, उसको एग्जाम की तरह ही लेना है, ज्यादा सर पे नहीं चढ़ाना है। पर इसका मतलब ये भी नहीं है कि आप बिल्कुल ही लूज एटीट्यूड ले लें। अल्टीमेटली आप अपना टाइम डिनोट कर रहे हैं और time is money, time is very precious. If gone once will never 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 come back. Okay, so इसीलिए क्या करना है, सक्सेस के बाद का प्लान तो सबके पास होता है कि बन जाऊंगा तो ये करूंगा, मर्सिडीज यहां से निकलेगी, जैगुआर वहां से निकलेगी, ये लड़की घूमेगी मेरे साथ, ये होगा ये होगा, सिंघम की तरह गेट खोलेंगे, सबके पास है। बट फेलियर के बाद का प्लान किसी के पास नहीं होता, है ना? ऐसा ही होता है ना, फेलियर के बाद का प्लान किसी के पास नहीं होता। इसलिए मैच्योर समझदार आदमी वो होता है जो दोनों तरफ की सोच के चले कि अगर सक्सेस हो गए तो भी कोई इतनी बड़ी बात नहीं है यार, नौकरी करेंगे, और अगर नहीं हुए तो भी इतनी कोई बड़ी बात नहीं है, फिर भी नौकरी करेंगे या अपना बिजनेस करेंगे, ठीक है। सो इसीलिए हो जाओ चाहे ना हो जाओ, कुल मिला के बात यह है कि इसको एक एग्जाम की तरीके से लो, लाइफ मत बनाओ, ठीक है, वरना उतना ही ज्यादा, और इस प्रोसेस को ना इंजॉय करके करो। जितना ज्यादा अपने काम में आप मजे लोगे ना, उतना ज्यादा इस काम में इंग्रोस्ड हो पाओगे। आपने देखा जब आप पिक्चर देखते हो, जब आप घूमने जाते हो, आप क्या प्रेशर लेके जाते हो, मुझे घूमना है घूमना है घूमना है, यहां जाना है वहां जाना है, अरे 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 ये घूमना है वो घूमना है, ऐसे तो आप घूम ही नहीं पाओगे कि अरे पिक्चर देखनी है, अरे ऐसे देखनी है, अरे तीन घंटे बैठना पड़ेगा, बस बैठ जाऊंगा मैं, ऐसे तो इंजॉय नहीं कर पाओगे ना। मजे लेना बहुत जरूरी है और अपने काम में मजे लेना तो उससे भी ज्यादा जरूरी है। इसीलिए प्रेशर लेके मत पढ़ो, चाहे चार घंटे पढ़ो, पर ऐसा पढ़ो कि वो चार घंटे मजा आ जाए कि वाह आज मैंने जो पढ़ा है ना मजा ही आ गया, बस मौज ही कर दी, ठीक है। तो ऐसे पढ़ो, कोई आपसे नहीं कह रहा बारह घंटे पढ़ो चौदह घंटे पढ़ो, कोई पढ़ भी नहीं सकता सच बताऊं तो बारह चौदह घंटे सब ढकोसला है, कहने की बातें हैं। कुल मिला के छह से सात आठ घंटे पढ़ सकते हो, इससे ज्यादा नहीं पढ़ सकते, ठीक है। सो जितना भी पढ़ो अच्छे से पढ़ो, इत्मीनान से पढ़ो, आराम से पढ़ो, समझ समझ के पढ़ो। रटत विद्या कहीं ज्ञान कहीं काम नहीं आएगी। एक दिन याद करोगे दो दिन भूल जाओगे। कनेक्टिविटी के साथ पढ़ो। कनेक्टिविटी किस चिड़िया का नाम है? प्रीलिम्स बूस्टर पांच बजे आके देख लो, पता चल जाएगा। कनेक्टिविटी उस चिड़िया का नाम है कि अगर आपने एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ रहे हो, बुद्धिज्म के बारे में पढ़ रहे हो, तो पिक्चर भी बुद्धिज्म की चलनी चाहिए।
पिक्चर मल्लिका शेरावत की नहीं चलनी चाहिए दिमाग में, ठीक है। तो जो पढ़ रहे हो उसी की मूवी अगर चल रही है तो दैट मीन्स क्या है, आपका कनेक्टिविटी हो रही है, ठीक है। सो ये जो है दोनों ही तरफ से सोच के चलिए, इससे क्या होगा, जब आप प्रोसेस में होगे तो प्रेशर नहीं आएगा, प्रेशर नहीं आएगा तो काम को मजे लेके कर पाओगे, मजे लेके काम को करोगे, इंजॉय करके करोगे तो ऑटोमेटिक आगे बढ़ोगे, ठीक है। Now what matters in life, क्या मैटर करता है लाइफ में? कोई एग्जाम, पैसा, पैसा खूब बहुत हद तक करता है, ठीक है, बट पैसा सब कुछ नहीं है। बहुत सारे लोगों के पास बहुत पैसा होता है फिर भी सुसाइड करते हैं। सेटिस्फैक्शन इज मोस्ट इंपॉर्टेंट। आपको किस चीज से सेटिस्फैक्शन मिलता है, किस चीज से सुकून मिलता है, वो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। अपनी विल पावर की कोई बात नहीं, ये नहीं हुआ तो क्या हुआ, कोई और सही। दिल होता है ना, किसी का दिल टूट जाता है, अरे मेरा दिल टूट गया। एक होता है आशिक, बस बैठ जाता है, हम्म, बस खत्म, जिंदगी खत्म, यहाँ काट लेंगे, वहां काट लेंगे, यहाँ मर जाएंगे। दूसरा, तू नहीं तो कोई और सही, कोई और नहीं तो कोई और सही, और कोई और नहीं तो कोई और सही, ठीक है। सो लाइफ है, भतेरे आएंगे भतेरे जाएंगे, चिल मार के आपको रहना है, ठीक है। आराम से अपने काम पे कंसंट्रेट करो, पढ़ाई पे कंसंट्रेट करो, अपना काम अच्छा होगा, आप अच्छे होगे तो तमाम लोग आपकी जिंदगी में आएंगे, ठीक है। तो विल पावर जो है वो बहुत स्ट्रांग होना चाहिए। कभी भी हताश, निराश, परेशान बिल्कुल नहीं होना है। कॉन्फिडेंस अपने ऊपर रखना है, अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखना है कि मैं कर सकती हूं, क्यों नहीं कर सकती। आई देखो, आई वोंट डू इट, मैं नहीं करूंगा। अब ये तो हाईली नेगेटिव पर्सन है ना, जिसका हम कुछ कर नहीं सकते। आई कांट डू इट, मेरे से कैसे हो पाएगा। होते ना कुछ ऐसे लोग, मेरे से कैसे हो पाएगा, अरे क्यों नहीं हो पाएगा, कौन सी चक्की का आटा खाते हो तुम, है ना। जो कर रहा है वो भी तो उसी चक्की का खा रहा है। I want to do it, मैं करना चाहता हूं, ये तीसरी स्टेज है। I do it, how do I do it, मैं इसको कैसे करूंगा, मतलब अब आपने दिमाग लगाना शुरू कर दिया है। Then I will try to do it, एक बार करके देखता हूं, होता है ठीक है, नहीं होता है, बट एक बार करूं तो देखूं तो। आई कैन डू इट, ये तो मैं कर सकता हूं। Then I will do it, मैं करके रहूंगा। And finally I did it, मेरे से हो गया, ठीक है। सो ये सारे ही पड़ाव जो है क्या है, to improve your self esteem, okay. और यहां पे आने के बाद वापस यहां मत चले जाना, बहुत मुश्किल होगा। बिल्कुल नजदीक आने के बाद बिल्कुल पहले पायदान पे मत गिर जाना, क्योंकि बहुत सारे लोग 99% जब छोड़ते हैं चीजों को, जब वो यकीन मानिए अपनी सक्सेस के बहुत नजदीक होते हैं, बहुत नजदीक, and then they give up. Why they give up?
क्योंकि उन्हें लगता है कि मुझसे नहीं हो पाएगा। जब टाइम बहुत हार्ड हो जाए ना, जब कुछ भी चीज आपके फेवर में ना हो, अंदर पेशेंस रखना है, थोड़ा सुकून रखना है और चीज़ों को करते रहना है। बिकॉज जब कुछ भी चीज़ आपके फेवर में नहीं होगी तो यकीन मानिए ऊपर वाला आपका साथ ज़रूर देगा और चीज़ें आपके फेवर में होंगी, ठीक है। सो सेल्फ कॉन्फिडेंस रखना है। Then presence of mind. Mind एक ऐसी चीज है कि अगर आप किसी भी सिचुएशन में हैं, नेगेटिव या पॉजिटिव, आपका दिमाग आपको उस सिचुएशन से बाहर ला सकता है, ठीक है। सो इस दिमाग को सही जगह पे उपयोग करो, सही जगह पे इसका प्रयोग करो, ध्यान से हर काम को करो, ठीक है, और इसका गलत जगह पे बिल्कुल यूटिलाइज मत करो। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। हमारा शरीर कुछ नहीं होता, कुल मिला के ये जो बुद्धि होती है यहाँ पे, ये मैटर करती है, ठीक है। ये सुंदर ना सुंदर ये सब कुछ नहीं होता है, ठीक है। देखने वाले की आंखों में होती है सुंदरता, ठीक है। अगर देखने वाले की आंखों में सुंदरता है तो सब सुंदर है, देखने वाले की आंखों में ही सुंदरता नहीं है तो ऐश्वर्या राय भी जो है वो भी सुंदर नहीं, ठीक है। चलो, सो इसी के साथ जो है अब आपको पता चल गया है आपको कैसे टैकल करना है, और अगर एग्जाम नहीं हुआ तो जिंदगी खत्म नहीं हो गई। सो प्लीज प्लीज प्लीज, एक एग्जाम आपकी लाइफ डिसाइड नहीं करेगा, आप अपनी जिंदगी डिसाइड करेंगे आपको कैसे लीड करना है, ठीक है। Be a leader, shine out and make yourself proud before making others proud. So इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं। लाइक कर लीजिए पूरे सेशन को, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को। Thank you so much, bye bye and take care everyone.